Hello guys, good evening, welcome back to my new blog. तो यहाँ पे मैं देखिए रात के खाने की तैयारी कर रही हूँ और आज मैं कुछ स्पेशल बनाने जा रही हूँ। तो यहाँ पे पनीर वगैरह सब कर लिया, कट कर लिया है। आप लोग गेस्ट लगा चुके होंगे कि मैं क्या बनाने जा रही हूँ, सारी सब्जियाँ देख के और पनीर है तो आप लोगों को अंदाज़ा लग गया होगा कि मैं क्या बनाने जा रही हूँ। तो इसके लिए बने रहें पूरे वीडियो में और मैं क्या कैसे बनाती हूँ वो मैं दिखाती हूँ आप लोगों को।
हो क्या रहा है यहाँ पे?
तो गाइस यहाँ पे मैं बनाने जा रही हूँ चिली पनीर।
मैं बनाने जा रही हूँ इस पर और क्या?
तुम बनाओगी? झूठे तो कट हम कर रहे हैं।
और क्या? तो हम तो बोले ही थे ना कट करिए।
मुझे लगा मैं बनाऊँगी। बहुत छोटे प्याज हैं।
खैर मेरा खैर मेरा हाथ लग जाता है वैसे ही इतना टेस्टी हो जाता है।
चलो तुम ही बनाओ।
एक
एक कोई कोई ऐसे रह जाएगा ये बहुत छोटा है ना तो प्याज इसे निकालने में थोड़ा दिक्कत हो रही है।
आँख में लग रहा है यहाँ तक लग रहा है।
आँख में भी लग रहा है ना, थोड़ा छोटा भी है।
हम्म, रुक के आ रहे हैं।
इसको मैं पहले निकाल, तब अभी आप लोगों से मिलती हूँ। ऐसे दिखाना दो पीस मैं कैसे बनाती हूँ ये वाला शेयर करूँगी आपके साथ। और यहाँ पे प्याज कट करने में मेरी क्या सबकी हालत ख़राब हो जाती होगी जब ढेर सारा प्याज किसी पकौड़े के लिए काटना हो या सब्ज़ी में डालना हो तो उसको काटने के लिए बड़ा ही मतलब आँख में आँसू वगैरह आ जाते हैं, पानी गिर, पानी गिरने लगता है आँख से, इतना लगता है प्याज। तो ये प्याज कुछ छोटे थे तो यहाँ पे मैंने एक का चार भाग कर लिया है, उसके छिलके मतलब एक एक करके एक एक स्लाइस में उसको अलग करना था। तो वही अभी हम और पीयू दोनों लोग मिलके कर रहे हैं। और यहाँ पे अब थोड़ी सी शिमला मिर्च और काटनी थी तो इसको अब पीहू काट रही है, मतलब दोनों लोग मिल के आप ये करो मैं ये करूँ। और
तो यहाँ पे रेडी कर लिया है हमने कॉर्न फ्लोर।
थोड़ा सा रेड चिली डाल के और थोड़ी सी हल्की सी नमक डाला है और पानी में घोल बना लिया। और इसमें पनीर जो है अब डीप करके मैं इसमें इसको फ्राई कर लूँगी पनीर को। और तो यहाँ पे पनीर फ्राई करके मैंने निकाल लिया और फिर बचे तेल में मैं यहाँ पे लहसुन डाल दे रही हूँ और इसको मैं अब फ्राई करूँगी। इसमें हरी मिर्ची और लहसुन डाल दिया है। इसके बाद जो कटे हुए मेरे पास प्याज हैं उसको मैं डाल डाल दे रही हूँ, जो बड़े बड़े पीसेस में कटे हुए हैं।
तो उसको डाल के मैं खूब डीप फ्राई कर लूँगी मतलब थोड़ा सा हल्का सा मुलायम भी हो जाए और कलर थोड़ा सा चेंज हो।
और मैं जब भी खाना बनाती हूँ तो ये दोनों बंदे ज़रूर आ जाते हैं मुझे डिस्टर्ब करने। देखो, एक ये बंदा रहा,
एक्चुअली हमें बना रहे हैं।
डिस्टर्ब नहीं।
एक एक ये बंदा रहा, एक ये बंदा रहा।
डिस्टर्ब करना नहीं आते हैं।
हम्म।
बनाने हैं।
हाथ बटाने आते हैं हाथ बटाने।
उस दिन बताए थे तो बिगड़ गया था।
बिगड़ नहीं गया था।
उस दिन हम बनाए थे तो अच्छा बना था।
अच्छा। तो मैं क्या कर रही थी?
कुछ नहीं आप क्या करती हैं?
उस दिन तुम लोग ने ये।
तो प्याज होने के बाद मैं इसमें डाल दे रही हूँ शिमला मिर्च। मैं नहीं, मेरे हस्बैंड डाल रहे हैं, लेकिन बताना मुझे ही पड़ रहा है वहाँ पे। मैं खड़ी हूँ बराबर, मैं देख रही हूँ कब क्या हो रहा है। तो ये वही अभी हम लोग यहीं पे बात कर रहे हैं। तो ये और पीहू दोनों लगातार लगे हुए हैं, लगा तीनों तीनों मतलब लगे हुए हैं। हम लोग आपस में लड़ झगड़ के कुछ भी बनाना होता है लगे रहते हैं सब, ऐसे नहीं ऐसे वो बताएँगे, ऐसे नहीं ऐसे इसको करो। तो यहाँ पे देखिए पनीर तो बहुत टेस्टी एकदम फ्राई हुई है, इसको ऐसे देख के लालच लग रही थी। तो फिर यहाँ पे इसको अभी मैं ढक दूँगी थोड़ी देर के लिए। ये ये मैं तैयार कर रही हूँ ग्रेवी के लिए। ये कॉर्नफ्लोर जो है इसको घोल बना के इसको ग्रेवी में यूज़ करूँगी। तो यहाँ पे शिमला मिर्च और प्याज दोनों पक चुका था, मतलब जितना होना चाहिए था। तो इसमें अब पड़ जाएगा ये जो है टमाटर, इसमें मैंने डाल दिया है कट करके। इसको मैं आप थोड़ी देर के लिए ढक दूँगी और थोड़ा सा इसको भी सॉफ्ट हो जाने देंगे, नमक डाल देंगे। और ये जो टमाटर है इसको सॉफ्ट होने, होने के बाद मतलब थोड़ा सा हो जाए, इसके बाद मैं यहाँ पे अभी डाल दे रही हूँ सोया सॉस। दो चम्मच इसमें सोया सॉस मैं डालूँगी क्योंकि अच्छी क्वांटिटी में था, मतलब ज़्यादा था तो इसमें उतना पड़ जाएगा। तो अच्छा भी लगता है सोया सॉस का टेस्ट जो है अच्छा लगता है, मतलब कुल मिला के थोड़ा सा चटपटी जो चिली पनीर होती है जो चटपटी रहती है तभी मज़ा आती है। और इसमें मैं डाल दूँगी फिर टमाटो केचप ये तो, और इसमें मैं अभी डाल दे रही हूँ वाइट विनेगर जो है एक ही चम्मच डालूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं डालूँगी। और इसके बाद जो है इसमें एक चम्मच ये मतलब दो बार मैंने करके डाली थी, लेकिन बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं डाली थी। और इसमें फिर मैं डाल दूँगी टमाटो केचप। टमाटो केचप तो भर के ही डालूँगी, उसका कलर भी चाहिए और उसका मीठापन जो होता है चिली पनीर में, मतलब तेज़ मिर्ची के साथ जो उसका टमाटो केचप का टेस्ट होता है वो बहुत अच्छा लगता है। और सॉरी मैं इसमें पहले डालूँगी green chilli sauce, green chilli sauce और टमाटो सॉस और इन सब का जो एक मिक्सअप होता है उसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। जितना तेज़ होता है उतना ही मज़ा आता है चिली पनीर में। और यहाँ पे ग्रेवी के लिए ये मैंने देखिए जो अभी तैयार करके रखा हुआ था कॉर्नफ्लोर का जो पानी में घोल बनाया था वो मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा, जिसकी ग्रेवी मतलब थोड़ा सा हम लोग को ऐसे ही मतलब सूखी खानी तो थोड़ा सा मैंने ज़्यादा डाला है इसमें, इसलिए क्योंकि चावल और रोटी से खाना था, ऐसे प्लेन खाना होता तो थोड़ा सा कम हो रहा डालते हैं हम, लेकिन चावल और रोटी से खाना था तो मैंने इसमें भरपूर ग्रेवी मतलब दिया हुआ है।
और इसके साथ मैंने बनाया था फ्राइड राइस, जो कि चावल मैंने पहले ही बना के रख दिया था और यहाँ पे मुझे थोड़ा सा सोया सॉस लग रहा था कम तो इसलिए थोड़ा सा और डाल दिए हैं और ये काश्मीरी और ये है काश्मीरी मिर्च जो कि इसमें कलर के लिए डाला जाता है तो यहाँ पे मैंने भी डाला है। और इससे काफ़ी अच्छा मतलब कलर तो वैसे भी टोमेटो केचप से आ जाता है, लेकिन इसका कलर जो होता है वो थोड़ा सा और अच्छा लगता है देखने में। तो यहाँ पे एकदम लास्ट स्टेज पे है जो चिली पनीर है मेरी बन के तैयार है, बस इसमें अभी पनीर की कमी है जो जो कि मैंने पनीर फ्राई करके रखी है, वो अभी मैं इसमें डालूँगी। तो यहाँ पे मैं अभी लगा ले रही हूँ आटा रोटी बनाने के लिए। चावल को मैंने एक घंटे पहले ही बना के रख दिया था क्योंकि उसको ठंडा होना था और उसको फ्राइड राइस बनाना था, इसलिए उसको मैंने पहले ही बना दिया था। तो यहाँ पे देखिए, और मैंने बहुत थोड़ा सा चावल बनाया है क्योंकि बहुत थोड़ा थोड़ा सबको खाना था, बस टेस्ट के लिए। तो यहाँ पे अभी देखिए मैं डालते रही हूँ चिली पनीर में पनीर। तो पनीर ये देखिए इसमें पड़ गया है और अभी मैं इसको अच्छे से मिला देती हूँ मतलब पूरा मैं मिक्सअप कर दूँगी। और यहाँ पे मैं अभी कुछ बात कर रही थी वही पीहू से। तो ये देखिए देखने में तो मुझे बहुत, मुझे खाने में भी अच्छी लग रही थी, देखने में ही क्या, खाने में बहुत, अभी आप लोग भी देख रहे होंगे तो पक्का आप लोगों का मन कर रहा होगा खाने का, ज़रूर चिली पनीर। तो यहाँ पे ये जो चावल फ्राई हुआ है, इसको मैंने पहले नहीं दिखाया था क्योंकि पता नहीं क्या था कि बहुत जल्दी थी। तो यहाँ पे इस चावल में भी मैंने, चावल भी बहुत अच्छे से फ्राई किया था, इसमें पत्ता गोभी और गाजर वगैरह सब मैंने डाल के इसको फ्राइड राइस मतलब जो फ्राई किया था, बहुत ही अच्छा लग रहा था खाने में। और यहाँ पे अब तैयार है गरम गरम रोटी, जो कि खाने के लिए अभी हम टाइम बिल्कुल हो गया है, मैं सबका खाना निकालने अभी जा ही रही थी। तो रोटी अभी आज मैं बना रही हूँ पतली रोटी, क्योंकि पनीर के साथ पतली रोटी अच्छी लगती है। वैसे मैं ठंडी में अक्सर मोटी रोटी ही शाम को बनाती हूँ, आप लोग, आप लोगों ने कई बार वीडियो में भी देखा होगा। तो यहाँ पे अभी पूरा तैयार हो चुका है खाना। और किस किस को मतलब ये मेरा पनीर, चिली पनीर बनाने का जो है रेसिपी अच्छा लगा, अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि हाँ मतलब अच्छी लग रही है आपकी पनीर देखने में, मतलब कैसा लग रहा है, खाने में तो बता नहीं सकते। तो यहाँ पे पीहू का खाना भी निकल के रेडी है। कुछ ऐसे इसमें सैलड वगैरह था, जो कि ये पीहू की थाली है तो पीहू ने बिल्कुल नहीं लिया था। तो अभी वही, अभी हम लोग जा रहे हैं, अब हम लोग भी खाने जा रहे हैं। तो तो यहाँ पे अभी हम लोग खाना वगैरह खा के और रात हो गई, रात के बज रहे हैं अभी साढ़े आठ और हम लोग बहुत टाइमली खाना खा लिए थे। खाना खाने के बाद ये देखिए अभी हम आ गए हैं फिर से किचन में और ये अजवाइन वाला पानी है जो कि गर्म हुआ था, जो कि दवा है एक खांसी में मतलब पीने के लिए, अजवाइन और लौंग का पानी है। तो यहाँ पे किचन को मैंने पूरा क्लीन कर दिया है, साफ़ कर दिया है। और इसके बाद जो है यहाँ पे मैं रख रही हूँ आफिया का दूध गर्म होने के लिए। तो मिलते हैं ऐसे ही नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।